हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम लोग आसाम पुलिस सब इंस्पेक्टर का एग्जाम के लिए जनरल नॉलेज से मोस्ट इम्पोर्टेंट 21 क्वेश्चंस को देखेंगे। फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक Assam police sub inspector exam के लिए जो जो वीडियोस मैंने प्रोवाइड किया है वो वीडियोस को नहीं देखा है तो इस वीडियो के नीचे आप लोगों को प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। आप उस लिंक के ऊपर क्लिक करके उन सारे वीडियोस को एक एक करके देख सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन नंबर वन में बोल रहे देखिए the Sati Joymoti Diwas was observe on. Sati Joymoti Diwas कब मनाया जाता है? तो हर साल सती जयमती दिवस मनाया जाता है आपका ट्वेंटी सेवेंथ मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू में बोल रहे देखिए what is the total length of the India's longest river ropeway that was recently inaugurated in Guwahati. Guwahati में जो रिसेंटली इंडिया का सबसे लंबा रिवर रोपवे इनॉग्रेट किया गया है उसका टोटल लेंथ कितना है? तो उसका टोटल लेंथ है आपका 1.8 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री में बोल रहे देखिए how much land of Assam has been occupied by forest. Assam का कितना परसेंट लैंड फॉरेस्ट ने कवर किया है? तो आसाम का टोटल लैंड में से फॉरेस्ट ने 34.21% कवर किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर में बोल रहे देखिए who was the first Assamese to fight against British. British के खिलाफ पहले एसएमएस कौन थे जिन्होंने ब्रिटिश के खिलाफ फाइट किया था? तो पहले एसएमएस जिन्होंने ब्रिटिश के खिलाफ फाइट किया था उनका नाम है आपका Gumdar Konwar. Next question number five में बोल रहे देखिए golden langur is found in. Golden langur कहां पर पाया जाता है? तो गोल्डन लंगूर पाया जाता है आपका वेस्टर्न आसाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोल रहे देखिए the last capital of Kachari kings was. Kachari kings का लास्ट कैपिटल क्या था? तो कचारी किंग्स का लास्ट कैपिटल था आपका Khaspur. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन में बोल रहे देखिए in which year did the Burmese first invade Assam. Burmese ने पहली बार आसाम को इन्वेड कब किया था? तो ये क्या था आपका 1817 में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट में बोल रहे देखिए when was Jana Gana Mana first sung and where. कब और कहां पर पहली बार जन गण मन गाया गया था? तो ये गाया गया था पहली बार 27 दिसंबर 1911 में और कहां पर गाया गया था? ये आपका कलकत्ता में गाया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9 में बोल रहे थे कि when was the first election of panchayat were held in Assam? Assam में पहली बार पंचायत इलेक्शन कब कराया गया था? तो आसाम में पहली बार पंचायत इलेक्शन कंडक्ट कराया गया था आपका 1996 में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10 में बोल रहे थे कि which of the following sultans had greatest number of slaves in, मतलब कौन सा सुल्तान का सबसे ज्यादा नंबर ऑफ स्लेव्स थे? तो सबसे ज्यादा नंबर ऑफ स्लेव्स थे आपका फिरोज तुगलक जो सुल्तान थे, इनका सबसे ज्यादा नंबर ऑफ स्लेव्स थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11 में बोल रहे थे कि Amir Khusro the parrot of India was born at. Parrot of India किनको कहा जाता है? अमीर खुसरो जी को। और ये जो अमीर खुसरो है इनका जन्म कहां पर हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था आपका पतियाली में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 में बोल रहे थे कि which state is called the cradle of Buddhism? Cradle of Buddhism कौन सा स्टेट को कहा जाता है? तो फ्रेंड्स क्रेडल ऑफ बुद्धिज्म कहा जाता है आपका बिहार स्टेट को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13 में बोल रहे थे कि whose name is associated with Fatehpur Sikri? किनका नाम फतेहपुर सिकरी के साथ एसोसिएटेड है? तो फ्रेंड्स फतेहपुर सिकरी के साथ एसोसिएट है आपका अकबर का नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14 में बोल रहे थे कि what is the scientific name of tiger? Tiger का साइंटिफिक नाम क्या है? तो टाइगर का साइंटिफिक नाम है आपका Panthera tigris. Next question number 15 में बोल रहे थे कि where is the permanent headquarters of SAARC? SAARC का परमानेंट हेडक्वार्टर कहां पर पड़ता है? तो फ्रेंड्स सार्क का परमानेंट हेडक्वार्टर पड़ता है आपका काठमांडू में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 में बोल रहे थे कि what is the currency of Bhutan? Bhutan का करेंसी क्या है? तो भूटान कंट्री का करेंसी है आपका गुलट्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 में बोल रहे थे कि the first railway line in Assam was established in the year. पहला रेलवे लाइन असम में कब एस्टेब्लिश्ड किया गया था? तो पहला रेलवे लाइन असम में एस्टेब्लिश्ड किया गया था आपका 1881 में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18 में बोल रहे थे कि Bharat Nirman plan is associated with the development of. Bharat Nirman plan ये किसका डेवलपमेंट के साथ एसोसिएटेड है? तो फ्रेंड्स भारत निर्माण प्लान जो है ये आपका associated with the development of rural infrastructure.
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 में बोल रहे हैं, देखिए who was popularly known as Kama Taranta, किनको कामा तरंता नाम से जाना जाता है? तो कामा तरंता नाम से जाना जाता है आपका अंबिका चरण चौधरी जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 में बोल रहे हैं, देखिए Piyali Phukan was hanged in the year, Piyali Phukan को कब हैंग्ड किया गया था? तो इनको फांसी दिया गया था आपका 1830 में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 में बोल रहे थे कि government of India launched Pradhan Mantri Ujjwala Yojana on, मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना को कब लॉन्च किया था? तो ये लॉन्च किया था आपका फर्स्ट मई 2016 में। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। ये वीडियो कैसा लगा आप लोगों को नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching this video.